देखें, शियोपुर में कितना जोश है, है जोश, कितना जोश है भई, देखें, पूरा जोश नहीं दिखा, जोश दिखेगा, दोनों हाथ उपर करो, दोनों हाथ, मुठी बांदो, गहरे, आरे भई, जोश पीछे खड़ ऌ, दोनों हाथ उपर करो यार, एक बार उपर करें, दिखाओ तोसे, वहां पे पीछे भी, एक दम पीछे भी, दोनों हाथ उपर करो और बोलो, बावरात मता की बावरात मता की वन्दे वन्दे मातरम मातरम वाह शिवपूर की माटी में बहुत जोश है भाई मजा आ गया तो अब इस जोश भरे वातावरण में कुछ तो अच्छी बात सामने रखनी पड़ेगी बहुत लंबे टाइम से आप सब की डिमांड थी गौालियर से शिवपूर की रेलवे लाइन कब पूरी होगी मैं धन्यवाद देना चाहता हूँ मानिय मंत्री और हम सब के नेता श्री नरेंद्र सिंग तोमर जी को कि आपने एक एक पल एक एक शन इस प्रोजेक्ट के बारे में हर तरफ से धक्का लगा के काम करा के हम जैसे कारे करताओं को कभी पुछकार के कभी डांट के काम करवाया और आज ग्वालियर शिवपुर की 188 किलोमेटर की लाइन ग्वालियर से 100 मुली तक 38 किलोमेटर कम्प्लीट हो गई है तैयार है नई गाड़ी एक दम चक चक एक दम सुन्दर कलर की मैं मानिय मंत्री जी से रिक्वेस्ट करता हूँ कितनी जल्दी आप समय दे तो उस गाड़ी को रवाना करे और फिर आगे समोली से कैलारस तक कैलारस तक और 28 किलोमेटर अगले चार महिने के अंदर अंदर ये कैलारस तक गाड़ी पहुचाएंगे क्या भाई खुशी है खुशी है तो दिखनी चाहिए खुशी है तो दिखनी चाहिए जोड से दोनों हाथ उपर करो भाई जम के ताली बजाओ मोदी जी तक आवाच पहुचे ऐसी जोड से ताली बजाओ दोस्तों आगे कैलारस से सोबलपूर सबलपूर क्या नाम सबलगर्ण ये भी उसके आगे आगे ही कंप्लीट होएगी और अभी मानने तोवर जी का तोवर साब का आदेश है गॉलियर से श्यूपूर श्यूपूर तक नहीं रुखनी चहिए कहा तक जानी चहिए लाइन आगे कहा तक जानी चहिए अरे भई ते जम आज बहलो कहा तक जानी चहिए और तेसे बोलो कहा तक जानी चाहिए कोटा तक जाएगी कोटा तक रेलवे लाइन शुपूर से कोटा तक सेंक्शन कर दी गई है जल्दी से जल्दी इसके उपर काम आरम करेंगे देखो भाई आपकी सारी डिवांट पूरी होती है तो इसका मतलब है शुपूर की इस भूमी में कुछ खास बात है तो यहां का रेलवे स्टेशन कैसा होना चाहिए कैसा होना चाहिए रेलवे स्टेशन वर्ल्ड क्लास मैं बोलूँगा कैसा होना चाहिए रेलवे स्टेशन आप बोलोगे वर्ल्ड क्लास कैसा होना चाहिए भई रेलवे स्टेशन कैसा होना चाहिए भई रेलवे स्टेशन तो मैं सारे नौजवान दोस्तों से रिक्वेस्ट करता हूँ पाँच लोगों की एक कमिटी मनाओ और आपके शियोपूर कला स्टेशन को खुद डिजाइन करो जैसा इस मिट्टी के गौरव में जैसा अपनी संस्कृती में एक वर्ल्ड क्लास रेलवे स्टेशन बने वैसी धारणा आप लोग डिसाइड करो पाँच लोगों की कमिटी मानिवर्त उमर साभ डिसाइड करेंगे पाँच नौजवानों को जो की डिजाइन बनाएंगे और अगले 10-15-20 दिन के अंदर अंदर उसका फाउंडेशन स्टोन ले करके जल्दी से जल्दी काम चालू करेंगे साथियों मैं आपके सामने एक विशे और रखूंगा मद्य प्रदेश इतना बड़ा प्रदेश है विशाल प्रदेश है इतनी बड़ी जनसंखिया इतनो महत्वपून प्रदेश आज से 9 साल पहले केंदर में सरकार थी हमारे करप्शन नात और बंटादार के सातियों की कौन मैडम सुनिया और मौनी बाबा की UPA की सरकार थी जब UPA की सरकार थी तो मध्य प्रदेश को रेलवे के लिए क्या मिलता था भाई चने चबैने की तरे मध्य प्रदेश जैसे राज्य को मिलते थे मात्र 632 करोड रुपे नाजवान सातियों याद रखो ये नंबर UPA कॉंग्रेस की सरकार जब केंद्र में थी मध्य प्रदेश को रेलवे के लिए देती थी मात्र कितने भाई 632 कितने देती थे नाजवानों 632 करोड आए मोदी जी 2014 में आए मोदी जी 2014 में आप सब ने देश की जिम्मेदारी उनको दी क्या किया मोदी जी ने आते ही 632 को डबल किया 1200 किया 2400 किया 5000 करोड किया और इस साल कितना दिया सातियों अंदाज लगाएगा कोई 13,000 करोड रुपए रेलवे के लिए 13,000 करोड तो देखो सब के सब खड़े होके एक बार मोदी जी को धन्यवाद दो भई खड़े होके हाथ उपर करके तालिव जाओ और दो मोदी जी को जोड से बोलो मोदी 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 बहूत बहूत धन्यवाद शातियों